नमस्कार खेलड़ा में आपका स्वागत है एसिया कप के सूपर फोर स्टेज के मुकाबले में पाकिस्तान ने भारत को 5 विकेट से हरा दिया है रविवार 4 सितंबर कुए इस मैच में भारत ने 181 रनों का स्कोर बनाया था जवाब में पाकिस्तान ने आखरी ओवर में जाकर इस लक्ष को हासिल कर लिया यह मैच रोमान्चक के चरम पर था जहां आखरी तक किसी विजेता का मालूट पढ़ना मुश्किल हो रहा था लेकिन अंत में पाकिस्तान ने बाजी मार ली एक हपते पहले ही पाकिस्तान को पांच विकेट से हार जिलनी पड़ी थी लेकिन उसने यहां भारत को पांच विकेट से हराया और हिसाब बराबर कर लिया आपको बता दे कि पाकिस्तान को यह मैच जीतने के लिए आकरी दो ओवर में 26 रन चाहिये थे आपको बता दे कि आकरी ओवर में पाकिस्तान को 7 रनों की जरुवत थी भारत की ओर से अरसदीब सिंग ने कमान सभाली लेकिन वह जीत नहीं दिला पाए यहां एक विकेट भी मिला लेकिन भारत के किसी काम नहीं आया आपको बता दे कि टीम इंडिया के फास्ट बालर अरसदीब सिंग ने रवी विश्मवी की बॉल पर आसीफ अली का बिहद आसान कैट छोड़ दिया था यह कैट छोड़ना ही भारी पड़ गया अठारवे ओवर की तीसरी बॉल पर आसीफ अली ने जब सौट मारा तब अरसदीब के पास बॉल गई और उन्होंने बेहद हिल्ला परवाही से उसे पकड़ना चाहा लेकिन वह कैट छूड़ गया कैट छूटने के बाद आसीफ अली अगले ही ओवर में छकका और चौका जड़ा अरसदीब से जब कैट छूटा था तब कप्तान रोहि सर्मा का गुसा देखने लायक था